बिल्कुल खस्ता क्रिष्पी और दिवालि तक दिवालि से भी एक महिने तादर चलने में वाले हम क्रिष्पी और कुरुदास नमक पात आज बनाएंगे जो की बहुत ही आसान तरीके से बनके तयार हो जाएगा और आप देख सकते हैं यह कितना ज़्यादा खस्ता और पुर्ण बनके तयार हुआ है जिसे देखते ही मन कर देख देख तुरंट खाने का तो इस सांदार से रस्पी बनाते हैं मिलकुल सिंपल तरीके से यहां पर मैंने ले लिया है एक कप मैदा छहना हुआ आप चाहें तो आठा कप 8 और अधा कप मैदा भी ले सकते हैं मैदा से बढ़ जाता है कभी खबार बेक्ति बनाता है इसा नहीं है कि रोज हम बना रहे हैं तो आप आठे कभी बना सकते हैं यहां पर मैंने नमक ले लिया है स्वाजा नुसार थोड़ा हम इसमें डालेंगे अजवाइन आधा चमश की करीब और अधा चमश मंग्रे लियाने की कल नहीं कि भीयाती है तरीका ही होता है कि हम पूल एकभकर कर लेंगी तो मैगे है बन्धे का तो यह सान होता हिसह का मोहीण तो तैयार लेंगे लगा i क्योंकि आटा इस सकत रहेगा तभी ये खस्ता और किस्पी बनेगा और अब हम इसे 5-60 में रख देंगे उसके बाद हम इसे लेके फिस से अच्छे से मसर लेंगे उसके बाद इसमें छोटी से एक लोई लेंगे और इसे एक चपार्ती की तरफ बेल लेंगे जैसे हम रोटी इसे बनाते हैं यह बहुत अर्पम हासा क्यों आए हम इंटा क्या लेकर मैं पें बहुत इसे लिगठे नमक पारी बनेख की बहुत सब्सक्राइब अब मैंने इस वाड़े-शाजा साइज में आफ चाहते हैं इस तरीके से इसे अच्छे से काटने के बाद हम इसे फ्राई कर लेंगे मैंने आपके कड़ाई में तिल गरम कर लिया है जो कि बिल्कुल मध्य हम आज पर हम इसे सेखना है जितने हम इसे कम आज पर सेखेंगे उतने एक खस्ता करारा बंगे तैयार होगा और दीखिए इस अलपड के अच्छे से मिसेख लेंगे इसना सुनना से इसका कलर आ गया है बिल्कुल हलका और खस्ता करारा तो इस आप बना कि डबा भर की महीनुत रखके खा सकते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बहुत सिंपल और इजी तरीका है यह तो इसे अब एक बार जरूर से बना रेसिपी को ट्राइब करें पसंद दो तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और इस मज़दार से नास्टे को इंज्जॉए करें इस दिवाली म इस नास्टावन के त्यार हुआ है